हेलो फ्रेंड्स, मैं Sunil Choudhary deephomes jaipur से स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। आज का जो वीडियो है ये vaishali nagar के बहुत ही नज़दीक होने वाला है। jaipur शहर में vaishali nagar से जो दिल्ली ajmer highway निकल रहा है वहाँ से जस्ट वॉकिंग डिस्टेंस पे ये Property है। और आज की जो Property है ये flats की होने वाली है, जहाँ पे 2 और 3 BHK के flat है। और मैं आज आपको एक 3 BHK का flat दिखाने वाला हूँ। लोकेलिटी की बात करें तो ये जगदम्बा नगर के नाम से जगह है। मेन जो vaishali nagar है लगभग 1.5 से 2 किलोमीटर की डिस्टेंस पे है। अजमेर रोड मात्र 500 मीटर की डिस्टेंस पे है। और मार्केट, Schools, Hospitals सब यहाँ पे नियरेस्ट है। shalby hospital यहाँ से नियरेस्ट है। और यहाँ पे एक बार आप building जो है ABD के नाम से है, building का एलिवेशन आप देख लीजिए किस तरह का है। बहुत ही शानदार सा मॉडर्न टाइप का building का आपको यहाँ पे एलिवेशन मिल रहा है। साथ ही एक गेटेड कम्युनिटी आपको यहाँ पे मिल जाती है। सामने फ्रंट का वर्क आप देख सकते हैं, ABD का ये प्रोजेक्ट है। और यहाँ पे फ्रंट में आप वर्क देखोगे तो डबल गेट के साथ आपको ये building मिल रही है, जहाँ पे नीचे की तरफ पूरा पार्किंग का एरिया है। सामने से भी एक बार आप यहाँ से लोकेलिटी देखिए, आसपास अच्छी बसावट वाला इलाका है। और यहीं से साइड में आप देखोगे तो जस्ट 100 मीटर की डिस्टेंस पे यहाँ पे गार्डन है। एक फ्लोर पे 4 flat मिलने वाले हैं, जिसमें एक 2 BHK है और 3 3 BHK है। पार्किंग का एरिया आप यहाँ पे देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया साइज़ में आपको यहाँ पे पार्किंग का एरिया पूरा मिल रहा है। इजीली आप कार्स यहाँ पे पार्क कर सकते हैं। साथ ही और भी मैं एमिनिटीज़ की बात करूँ यहाँ तो पानी के लिए यहाँ building की सेपरेट Boring है, वाटर टैंक यहाँ पे है। साथ ही साइड में अपन देखेंगे तो यहाँ पे एक जिम और बच्चों के लिए इंडोर गेम्स का प्रोविज़न है, वो भी मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। वॉल्स पे आप देखोगे तो यहाँ आप देखिए बढ़िया सा मतलब पूरा ही लाइटिंग का काम भी आपको यहाँ करके दिया जाएगा। ऊपर की तरफ आर्टिफिशियल यहाँ पे ग्रास यूज़ किया हुआ है। और जिम में आप मशीनरी वगैरह देख सकते हो, साइकिलिंग है, आगे की तरफ जैसे आप मल्टीपर्पज़ का जो ये मशीन है एक ये आपको यहाँ पे मिल जाता है। और सामने की तरफ चलते हैं तो यहाँ आगे की तरफ आ जाता है बच्चों के लिए एक इंडोर गेम सेक्शन। और यहाँ आप देख सकते हो कुछ खिलौने अभी रखे यहाँ, यहाँ पे रखे हुए हैं। और यहाँ से अब सीधे चलते हैं अपन एक बार अपार्टमेंट में, और वहाँ मैं आपको एक 3 BHK का flat दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे लिफ्ट और स्टेयर्स दोनों का ही प्रोविज़न मिलेगा, हर तरह की यहाँ पे सुविधाएं आपको मिलने वाली है। तो सीधा चलते हैं यहाँ से एक बार अपन flat में और वहाँ से देखते हैं flat को। पार्किंग वगैरह अपन ने पूरी यहाँ पे अमेनिटीज़ जो थी नीचे वो देख ली। अब हम आ चुके हैं यहाँ पे फ्लोर पे, और यहाँ पे जो फ्लोर का लॉबी है, लॉबी एरिया आप देख सकते हैं बहुत ही लेविस टाइप में यहाँ पे तैयार करके दिया जा रहा है, जहाँ ऊपर भी आप देखोगे तो प्यारी सी यहाँ पे सीलिंग डिजाइन्स है। साथ ही जैसे आप फ्लैट के अपने सामने की तरफ देखोगे एंट्रेंस पे, तो यहाँ भी काफ़ी खूबसूरत तरीके से काम आपको मिलने वाला है। लिफ्ट और स्टेयर्स दोनों का प्रोविज़न आपको यहाँ पे मिल जाता है। और अभी मैं आपको एक 3 BHK का सैंपल दिखाने वाला हूँ। अगर आप परचेज करना चाहो तो एजिट भी आप इसे परचेज कर सकते हो। ये आ जाता है इसमें मेन एंट्रेंस, और क्वालिटी जो है आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके की यहाँ मिलने वाली है। मेन एंट्रेंस पे ही आप देख सकते हैं गेट वगैरह की जो फिनिशिंग है, हैंडल्स जो यूज यहाँ पे किए हुए हैं, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का काम आपको यहाँ पे मिलने वाला है। ये है इसमें सबसे पहले हॉल का एरिया, और हॉल का जो एरिया है ये डाइनिंग और लिविंग दोनों ही एरिया आपको यहाँ पे सेपरेट करके दिए जा रहे हैं। डायमेंशन की बात करूँ तो 11 बाई 24 की डायमेंशन में आपको ये एरिया मिल रहा है। और यहाँ पे अरेंजमेंट के हिसाब से अगर अपन देखें तो यहाँ आप साइड में देख सकते हो एक 5 सीटर सोफ़ा आप इजीली यहाँ पे लगा सकते हैं। साथ ही सेंटर टेबल यहाँ पे दी हुई है। पीछे की तरफ आप वॉल्स पे देखोगे तो बढ़िया सा वुडन में आपको यहाँ पे डेकोरेशन आइटम्स रखने के लिए एक अच्छा सा एरिया यहाँ पे तैयार करके दिया जा रहा है। साथ ही ऊपर की तरफ देख लीजिए एक बार, सीलिंग डिज़ाइन बहुत ही बेहतरीन तरीके की यहाँ पे मिल जाती है। फैन वगैरह जो है, लाइटिंग है, बहुत ही अच्छी आपको यहाँ पे मिलने वाली है। लिविंग एरिया के बाद आ जाता है यहाँ पे डाइनिंग एरिया, और डाइनिंग एरिया आप देखिए 6 सीटर आपको यहाँ पे डाइनिंग एरिया तैयार करके दिया जा रहा है। बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का वर्क है। पीछे की तरफ आप देखोगे तो वॉलपेपर का यहाँ पे यूज किया हुआ है। साथ ही ऊपर की तरफ देखिए वुडन का यहाँ पे काम है। कॉर्नर में आपको एक अच्छा सा एक और एरिया तैयार करके दिया जा रहा है, जहाँ काफ़ी डेकोरेटिव आइटम यहाँ पे रखे हुए हैं। आप अपने हिसाब से और भी कुछ मॉडिफिकेशन करना चाहो तो वो भी यहाँ पे कर सकते हैं। और ये जो फ्लैट है ये 1360 Sqr feet में बना हुआ है। जैसा आप इसे देख रहे हो, अगर सेम एजिट खरीदना चाहो तो इसकी रेट छप्पन लाख रुपए है, 56 लाख। और अगर आप खरीदना चाहो सेमी Furnished तो वो बावन लाख रुपए है। आगे की पोर्शन की बात करें तो यहाँ पे साइड में किचन है। किचन के बगल में यहाँ पे दिया हुआ है वॉश बेसिन एरिया, और ये भी आप देखिए बहुत ही मॉडर्न टाइप का आपको यहाँ पे मिलने वाला है। और यहाँ साइड में आ जाता है एक बालकनी एरिया। तो बालकनी जो एरिया है उसमें भी आप देखोगे तो यहाँ पे जो गेट है, स्लाइडर गेट यूपीवीसी का आपको यहाँ दिया जा रहा है। सामने की तरफ है बालकनी का एरिया। साइज़ आप एक बार देख लीजिए, लगभग पाँच बाई आठ की डायमेंशन में आपको यहाँ पे बालकनी का एरिया मिल रहा है। और हॉल में ही देखिए सामने की तरफ इधर, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एलईडी के लिए बढ़िया सा यहाँ पे पैनल तैयार करके दिया जा रहा है, जिसमें कि पीछे की तरफ आप देखोगे तो बढ़िया सा यहाँ पे कॉपर फिनिश में आपको वर्क मिल रहा है। और वुडन का पूरा एलईडी यहाँ पे पैनल दिया हुआ है। नीचे की तरफ भी देखिए स्टोरेज के लिए काफ़ी अच्छा एरिया यहाँ पे मिल जाता है।
एक बार इस यहाँ भी ऊपर की तरफ देखिए आप, बीच में जो यहाँ पे लाइट दी हुई है बहुत ही खूबसूरत तरीके की आपको यहाँ पे मिलने वाली है। और furnished है तो इसमें जो भी आइटम्स लगे हुए हैं पूरे इंक्लूड है। फ्लोर प्लान की मैं यहाँ बात करूँ तो अभी अपन ने हॉल देखा है, हॉल से जस्ट एंटर करते ही साइड में यहाँ पे तीन बेडरूम है, तीनों में अटैच बाथरूम है। ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है यहाँ पे। और सामने की तरफ है इसमें किचन। किचन में जाने से पहले यहाँ आप देख लीजिए एक बार, ये जो पोर्शन है बहुत ही प्यारा यहाँ पे आपको तैयार करके दिया जा रहा है। स्टोरेज आप कुछ करना चाहो तो वो कर सकते हो, कुछ डेकोरेटिव आइटम इसमें रखना चाहो तो वो आप यहाँ पे रख सकते हैं। JDA approved ये Property है तो loanable Property है। और यहाँ आ जाता है यहाँ पे किचन, और किचन भी आपको बहुत ही शानदार सी यहाँ पे मिल रही है, छः बाई सात की डायमेंशन में है। और आगे की तरफ आप इसमें देखिए विंडो आपको प्रॉपर यहाँ पे मिल जाती है, तो जो क्रॉस ventilation है वो आपको यहाँ पे बहुत ही शानदार मिलने वाला है। कर्टेन्स वगैरह भी आपको यहाँ पे लगा के दिए जा रहे हैं। साथ ही मैं इनकी ड्रॉवर वगैरह की बात करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रॉपर स्टेनलेस स्टील का इनमें वर्क है और प्रॉपर ये हाइड्रोलिक आपको बना के दिए जा रहे हैं। ऊपर की तरफ भी आप देखोगे तो कलर कॉम्बिनेशन भी इनका बहुत ही शानदार सा है और चिमनी आपको यहाँ पे लगा के दी जा रही है। ऊपर की तरफ सीलिंग डिजाइन के साथ ही आपको फैन यहाँ पे लगा के दिया जा रहा है। और यहाँ पे शुरू करते हैं अपने एक बार बेडरूम देखना, तो ये है यहाँ पे फर्स्ट बेडरूम। और बेडरूम की डायमेंशन भी आपको बहुत ही अच्छी मिलने वाली है। दस बाई बारह की डायमेंशन में ये बेडरूम है। और बेडरूम में जैसे आप देखोगे तो एक six by six king size का बेड है। पीछे की तरफ आप देखिए यहाँ पे बढ़िया सा हेड का वर्क है जो कि वुडन साथ ही वॉलपेपर का यहाँ पे यूज किया हुआ है। और यहाँ साइड में आ जाता है इसमें विंडो का एरिया। विंडो सीधा अपना बाहर जो रोड है उस साइड में ओपन हो रही है और ventilation तो वाकई प्रॉपर है। ऊपर की तरफ आप देखिए एक बार सीलिंग डिजाइन इसमें हर जगह आपको एक यूनिक ही तरीके की सीलिंग डिजाइन में दी जा रही है। अटैच यहाँ पे है बाथरूम। और बेड के सामने की तरफ की बात करें तो यहाँ आप देखिए एक बार वार्डरोब आपको यहाँ पे मिल जाता है। लगभग पाँच से पाँच फीट की चौड़ाई में आपको यहाँ पे वार्डरोब दी जा रही है, पूरी वुडन की है। ऊपर की साइड जो एरिया है वो यहाँ पे ओपन छोड़ा हुआ है। और स्टोरेज के लिए आप देख सकते हो इनमें बहुत ही <clears throat> अच्छा आपको स्टोरेज स्पेस आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराया जा रहा है। ड्रेसिंग एरिया आपको यहाँ पे मिल जाता है। ड्रेसिंग एरिया के साथ ही यहाँ पे आप देखिए एक बार अटैच में बाथरूम। बाथरूम भी बहुत ही अच्छी डायमेंशन में आपको यहाँ मिल रहा है। फाइव बाई सेवन की डायमेंशन में बाथरूम है, जिसमें आपको फैन जो कि यहाँ पे दिया हुआ है, एग्जॉस्ट है, गीजर है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे लगा के ऑलरेडी दी जा रही है। सीट आपको यहाँ पे वेस्टर्न लगा के दी जा रही है। सेरा की आपको यहाँ सैनिटरी फिटिंग मिल जाती है। ventilation आप देख सकते हैं हर जगह बहुत ही सही तरीके का मिलने वाला है। ये देखा फर्स्ट बेडरूम, और अब <clears throat> दिखाता हूँ मैं बारी बारी से अभी आपको जो दो और बेडरूम बचे हैं वो भी।
तब तक आप इस वीडियो को यार लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप देखना चाहते हो फोटोग्राफ्स वगैरह तो फेसबुक और इंस्टा पेज पे आप इनकी फ़ोटोज़ भी देख सकते हो। विजिट आप करना चाहो इस प्रॉपर्टी की तो डिस्क्रिप्शन में नंबर है, वहाँ कॉल करके आप इस प्रॉपर्टी की विजिट कर सकते हैं। ये जो बेडरूम है दस बाई सोलह की डायमेंशन में है, बहुत ही एक शानदार सी डायमेंशन में आपको ये बेडरूम मिल रहा है, जिसमें आप देखोगे बेडरूम जो बेड है डबल बेड, पीछे की तरफ वर्क देख लीजिए और ऊपर की एक बार डिजाइन देख लीजिए आप किस तरह की यहाँ पे निकाली हुई है। और यहाँ जैसे सामने की तरफ आप देखोगे बेड के साइड में बहुत ही एक अच्छा ओपन एरिया यहाँ पे आपको मिल जाता है और वार्डरोब आपको इस बेडरूम में भी मिल रही है, तो कहीं भी आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। और शहर के बहुत ही नज़दीक ये प्रॉपर्टी है। और इसमें भी आप देखोगे तो ड्रेसिंग का एरिया है सामने, साइड में यहाँ स्टोरेज के लिए आपको अच्छा खासा एक और एरिया यहाँ पे मिल जाता है। और आगे की तरफ है इसमें अटैच में बाथरूम, जो कि वेस्टर्न सीट के साथ आपको यहाँ पे मिल रहा है। फिटिंग्स आपको पूरी यहाँ पे ब्रांडेड मिल रही है, कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा है और फैन, गीजर, एग्जॉस्ट ये सब यहाँ पे लगा के दिए जा रहे हैं। और यहाँ इस बेडरूम में देखोगे तो आपको मिल जाता है बालकनी का एरिया, कर्टेन यहाँ पे दिए हुए हैं। और बालकनी एरिया एक बार देखिए आप, पाँच बाई दस की डायमेंशन में यहाँ पे बालकनी एरिया आपको मिल रहा है। क्रॉस वेंटिलेशन बहुत ही सही आपको यहाँ पे मिल रहा है। अब दिखा देता हूँ मैं आपको यहाँ पे जो लास्ट बेडरूम है, फ्लैट का जो थर्ड बेडरूम है वो। और यहाँ देखिए आप, ये है थर्ड बेडरूम। और ये जो बेडरूम है दस बाई तेरह की डायमेंशन में आपको यहाँ मिल रहा है। और इस बेडरूम में भी मिल जाता है आपको एक डबल बेड। डबल बेड के साथ ही इसमें आप देखोगे यहाँ पे पीछे का वर्क, तो जो हेड का जो वर्क है बहुत ही लाजवाब यहाँ पे दिया हुआ है। पूरी ही वॉल पे आपको वर्क करके दिया हुआ है। लाइटिंग वगैरह आप एक बार सीलिंग डिजाइन में देखिए, बहुत ही खूबसूरती से यहाँ भी काम किया हुआ है। और इस बेडरूम में जो बालकनी आप देख रहे हो यहाँ से अटैच हो रही है, तो क्रॉस वेंटिलेशन इसमें भी बहुत ही प्यारा आपको मिलने वाला है। साथ ही एसी फिटिंग्स के पॉइंट आपको सभी जगह दिए हुए हैं जहाँ रिक्वायर्ड है। और इसमें भी मिल रहा है आपको अटैच में बाथरूम। ये बाथरूम भी एक बार आप देख लीजिए। और ये जो बेडरूम है इसमें भी आपको मिल रही है यहाँ पे वार्डरोब का एरिया, तो ये भी आप एक बार देख लीजिए। स्टोरेज से रिलेवेंट आपको यहाँ कोई इश्यू देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही क्वालिटी यहाँ पे पूरी मेंटेन की हुई है। सिटी के बहुत ही नज़दीक ये प्रॉपर्टी है। अगर पसंद आई प्रॉपर्टी और विजिट आप करना चाहते हैं तो यार डिस्क्रिप्शन में नंबर दिए हुए हैं, वहाँ कॉल करके आप प्रॉपर्टी की विजिट कर सकते हैं। साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसी और भी बहुत ही बेहतरीन सी प्रॉपर्टियाँ देखने के लिए चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं फिर से किसी नई वीडियो में नई प्रॉपर्टी के साथ। Thank you.